जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ नवरात्रि के दौरान आपको क्या खाना चाहिए, कब खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, संपूर्ण जानकारी जो है वो इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जान लेते हैं नवरात्रि में भोजन के बारे में संपूर्ण जानकारी। नवरात्रि का जो व्रत है वो बहुत सारे लोग अपने अपने सुविधा के अनुसार करते हैं। बहुत सारे जो बीमार इत्यादि होते हैं ऐसे लोग जो सेंधा नमक है वो भी खा लेते हैं। बहुत सारे लोग मान लीजिए कुट्टू के आटे की या जो सिंघाड़े की आटे की पूड़ियाँ हैं या जो हरी सब्जियाँ हैं वो सब खा लेते हैं। एक टाइम शाम को भोजन जो है वो करते हैं, साबूदाना की खिचड़ी वगैरह। मतलब जो व्रत है अभी थोड़ा सा अलग हो गया है। पहले जो व्रत है वो फलाहारी ही होता था और अभी भोजन वाला व्रत जो है वो हो गया है। मान लीजिए सिंघाड़े के आटे की पूड़ियाँ और सब्जी जो है वो अगर शाम को खाते हैं या पराठे बना के खाते हैं तो फिर वो भोजन ही हो गया एक तरीके का। तो बहुत सारे लोग अपने अपने सुविधा के अनुसार व्रत जो है वो रखते हैं। यहाँ पे मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी कि आपको क्या खाना चाहिए और कब खाना चाहिए। तो देखिए, व्रत में बहुत सारे लोगों का ये भी प्रश्न आ रहा है कि चाय पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। तो आप नवरात्रि के व्रत में या किसी भी व्रत में चाय पीना चाहते हैं तो पी सकते हैं, लेकिन कॉफ़ी भूल कर भी व्रत में नहीं पीना चाहिए, ठीक है। इसके बाद जो चाय है वो आप पी सकते हैं, चाय में कोई दिक्कत कोई परेशानी जो है वो नहीं है। जो नवरात्रि का व्रत है वो आप पूरी विधिवत रूप से अगर रख रहे हैं तो आपको समय के अनुसार ही सारा कुछ जो है वो करना चाहिए। जैसे सुबह की पूजा जो है वो हर हालत में आपको नौ बजे तक कर देनी ही चाहिए। अगर जल्दी करना चाहते हैं आठ बजे तक, सात बजे तक, छः बजे तक, तो ये और अच्छी बात है। जितनी जल्दी आप पूजा जो है वो कर सकती हैं उतना ही अच्छा है। इसके बाद जो नवरात्रि की पूजा होती है उसमें थोड़ा सा टाइम जो है वो लगता है, तो आप थोड़ा जल्दी उठ जाइए और पूजा पाठ जो है वो कर लीजिए। तो मेरा कहना ये है कि नौ बजे तक हर हालत में आपकी जो पूजा अर्चना है वो हो जानी चाहिए। इसके बाद आप सुबह की चाय या दूध या जो फलाहारी वगैरह करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। सुबह सुबह इतनी भूख नहीं लगती है, चाय पी लो, पानी पी लो, फिर जो है वो ठीक रह लगता है, है ना। इसके बाद जो भोजन है या जो फलाहारी है वो आपको जैसे ग्यारह बजे के आसपास जो है वो कर लेना चाहिए। फलाहारी में आप अनानास, जो सेब हैं, केला हैं या ड्राई फ्रूट्स की जो खीर है या जो मान लीजिए कि गुड़ वगैरह है, घर पे बनाए गए जो पेड़ा है, वो सब कुछ खा के आप जो दोपहर में फलाहारी है वो आप कर सकते हैं। बार बार आपको नहीं खाना चाहिए, जितनी बार आप खा रहे हैं, दो बार तीन बार, मान लीजिए सुबह की चाय पी ली, दोपहर में फलाहारी कर लिया, फिर शाम को जो भी आपके यहाँ बना है जिस भी प्रकार से आप करते हैं वो खा लिया, बस इसके अलावा बहुत ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। जितनी भी बार आप खाएं, मुँह जूठा करें तो आपको तुरंत पानी पीना चाहिए, कुल्ला जो है वो ज़रूर करना चाहिए। पानी पीने की कोई मनाही नहीं है, पानी आप दिन में सौ बार पी सकते हैं, पचास बार, दस बार, जितनी भी आपकी मर्जी है वो आप पी सकते हैं। पानी पीने में कोई दिक्कत जो है वो नहीं है। साथ ही साथ जो शाम की पूजा है वो आप हर हालत में सात बजे तक शाम को कर ही लें। इसके बाद जो पूजा है वो कर तो सकते हैं, करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन समय के अनुसार सारी चीज़ें जो है वो आपको करना है। तो शाम की जो पूजा है, जो दिया बाती का समय है, वो सात बजे तक आपको कर लेना चाहिए। इसके बाद आप जूस, फल, लौकी या कद्दू की जो खीर है या जो मान लीजिए आलू का हलवा वगैरह है, खीर वगैरह है, जो भी आप खाना चाहते हैं वो आप खा सकते हैं। सिंघाड़े अभी नए हरे सिंघाड़े जो हैं वो आने लगे हैं तो आप वो भी खा सकते हैं। शकरकंद खा सकते हैं। गाय के घी के साथ आप जो भी चीज़ें, जैसे मान लीजिए कि आपने हलवा बना के खाना है, लौकी का हलवा या कद्दू का हलवा या आलू का हलवा, तो आप गाय के घी के साथ जो है वो बना के अच्छे से खा सकते हैं। मेवा जो है वो गुड़ डाल के अच्छे से मेवा जो है वो बनाइए, या आप मिश्री डाल के जो मेवा है वो बनाइए और खाइए। साथ ही साथ जो मेवा वाला गुड़ होता है वो भी आप खा सकते हैं। सीताफल जैसे शरीफा जो है वो भी खा सकते हैं। रामदाना खा सकते हैं। मिठाई घर की बनी खा सकते हैं। बाज़ार की चीज़ों को मैं नहीं बोलूँगी क्योंकि बाज़ार में वो शुद्धता जो है वो नहीं होती है। जो व्रत अगर आप रखते हैं तो बहुत सारे लोग जैसे पेड़ा वगैरह बनाते हैं तो उसमें मैदा या अरारोट मिला देते हैं। साबूदाना वगैरह जो है वो भी उतना शुद्ध नहीं होता है। पापड़ वगैरह बहुत सारे लोग बाज़ार से लेके आते हैं, खा लेते हैं। तो ये सारी चीज़ जो है वो आपको नहीं खानी चाहिए। आप खाना ही चाहते हैं तो घर पे जैसे सीज़न आता है होली के आसपास जब पापड़ वगैरह बनते हैं तो आप सेंधा नमक जो है वो डाल के पहले से ही बना लें ताकि व्रत में आप अच्छे से खा पी पाएँ। बाहर की चीज़ों के लिए मैं कभी भी समर्थन जो है वो आपको नहीं कर सकती हूँ। साथ ही साथ जो चांदी के वर्क वाली मिठाइयाँ हैं वो आपको कभी भी नहीं खाना चाहिए। जो डिब्बा बंद जूस वगैरह होता है, दूध वगैरह होता है, वो नहीं खाना चाहिए। कई लोगों का ऐसा भी मानना है कि नारियल जो कच्ची गरी होती है वो कलश के स्थापना में रखी जाती है, तो वो अष्टमी नवमी वाले दिन जब आपकी पूजा हो जाती है तभी आपको खाना चाहिए। उसके पहले नौ दिन तक जो कच्ची गरी है या जो नारियल है वो नहीं खाना चाहिए और जो बादाम है वो नहीं खाना चाहिए। तो अगर आपके यहाँ ये चीज़ें मनाई जाती हैं तो फिर आपको ये चीज़ें जो है वो बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए। साथ ही साथ मूंगफली वगैरह जो है वो अगर आप खाना चाहते हैं तो बिल्कुल खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। साथ जो नारियल है वो बलि के रूप में भी दिया जाता है, बहुत सारे लोग इसको फोड़ते भी हैं। बहुत सारे लोग जो कामनाएं मान देते हैं कि ये मनोकामना पूर्ण हो जाएगी तो फिर ये चढ़ाएंगे, तो बहुत सारे लोग नल, जो नारियल है उसको या जो कुम्बड़ा होता है उसको बलि के रूप में देते हैं, तो इसीलिए ये नवरात्रि में नहीं खाए जाते हैं। तो आपको इन चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान जो है वो रखना चाहिए। बाकी जो भी चीज़ें आप घर पे शुद्ध तरीके से बना सकते हैं वो आप खा सकते हैं। बाहर की चीज़ें कम से कम खाएं और जो शुद्धता है उसका पूर्ण ध्यान रखें, क्योंकि नवरात्रि चल रही है, माँ की आराधना हो रही है और आपको साफ़ सफाई पे और शुद्धता पे जो चीज़ें हैं वही खानी चाहिए। बेकार की चीज़ों को खाकर अपना जो व्रत है वो पूर्ण नहीं करना चाहिए। इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान जो है वो रखना चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट करें इस चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।